American Civil War ये कब फॉट हुआ था? 1861 से 1865। आप मान के चलिए अमेरिकन के इंडिपेंडेंस 1783 में मिला था, तो उसके 70-80 साल बाद मान लो। अभी एक्चुअली सिविल वॉर का रीजन क्या था सबसे बड़ा, मान लो ये अमेरिका का पूरा मैप बना रहा हूं मैं, ठीक है। ऊपर की स्टेट्स जिनको हम क्या बोलते हैं, नॉर्दर्न स्टेट्स, नीचे की स्टेट्स किसको बोलते हैं हम, सदर्न स्टेट्स। अब क्या होता था, नॉर्दर्न स्टेट्स में कैपिटलिज्म चलता था और सदर्न स्टेट्स में क्या चलता था, सोशलिज्म, या फिर सोशलिज्म नहीं, स्लेवरी। अच्छा, स्लेवरी सब लोग समझते हो ना, बंधुआ मजदूरी, फोर्सफुली। देखो क्या हुआ करता था, ब्रिटिशर्स यहाँ पे रेलवे लाइंस, इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन के लिए अफ्रीका से नीग्रोस को पकड़ पकड़ के लाते थे, उनको इनह्यूमन ट्रीटमेंट वगैरह दिया जाता था। इनह्यूमन ट्रीटमेंट देके क्या किया जाता था इन लोगों के साथ, फोर्सफुली लेबर, इंडेंटर्ड लेबर वगैरह कराया जाता था और इसके थ्रू कैपिटलिस्टिक लोग एंजॉय करते जाते थे। अब देखो सदर्न स्टेट्स में क्या होता था, प्लांटेशन, प्लांटेशन एग्रीकल्चर, जैसे शुगर केन, टोबैको, पोटैटो। अभी ये प्लांटेशन जो एग्रीकल्चर रीजन वगैरह में स्लेव्स की जरूरत पड़ती थी, तो सदर्न स्टेट्स हमेशा क्या चाहते थे कि स्लेवरी बनी रहे। On the contrary capitalism, capitalism मतलब बिजनेस क्लास, बिजनेस क्लास में इनको वर्कर्स, एजुकेटेड लोगों की जरूरत थी, एंटरप्रेन्योर्स की जरूरत थी। तो जब तक स्लेवरी नहीं हटेगा तो कैपिटलिज्म बिजनेस क्लास कैसे राइज कर सकता है, है ना। तो इस वजह से ये लोग चाहते थे कि स्लेवरी को एबॉलिश किया जाए। तो इस वजह से जो नॉर्थ स्टेट्स ऑफ अमेरिका थे and south states of America, ये लोग कन्फ्रंटेशन में आ गए। Southern states due to being a plantation states, इनको स्लेव्स की जरूरत पड़ती थी, तो इस वजह से क्या होता था, ये लोग क्या चाहते थे कि भाई कुछ भी हो जाए स्लेवरी हटानी है। और सदर्न स्टेट्स मतलब सॉरी नॉर्दर्न स्टेट्स क्या चाहते थे, कैपिटलिस्टिक थे, पढ़े लिखे लोगों को एडमिनिस्ट्रेशन में लाना चाहते थे, तो इस वजह से they wanted कि स्लेवरी हटे। But southern states who were totally dependent on plantation, plantation में मजदूरों की जरूरत पड़ती तो they wanted that slavery चलते रहे। तो this was the main reason कि नॉर्थ में एंटी स्लेवरी कैंपेन चला and states, state, southern states वो लोग स्लेवरी को प्रेफर करते, तो इनके बीच में नॉर्दर्न एंड सदर्न स्टेट्स के बीच में कन्फ्रंटेशन हुआ, ठीक है। तो इसी को लेके पूरा सिविल वॉर हुआ था। इसमें हमें मेजर इवेंट्स वगैरह, सिविल वॉर हालांकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इसका देखो इसके इवेंट्स इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इसके इम्प्लीकेशंस वगैरह, कंटेक्स्ट क्यों हुआ था, कि क्यों हुआ था, इम्पैक्ट क्या पड़े, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखो क्या रीजंस थे कि और क्या क्या रीजंस थे कि अमेरिकन्स को लगा कि भाई स्लेवरी हटाना चाहिए। हमने देखा था थॉमस जेफरसन का डिक्लेरेशन प्रीवियस लेक्चर में, थॉमस जेफरसन, थॉमस जेफरसन का डिक्लेरेशन, इनने क्या बोला था, humanism and welfare are the basic tenets of government. तो ह्यूमैनिज्म, ह्यूमैनिज्म लास्ट हमने अमेरिकन रेवोल्यूशन में देखा था, second Philadelphia convention which was presided by Thomas Jefferson. इसने क्या बोला कि भाई humanism is above all, basic tenet of government. तो ह्यूमैनिज्म को अगर आपको सस्टेन करना है तो ऑब्वियसली आपको क्या करना पड़ेगा, स्लेवरी एंड ऑल ये सब हटाना पड़ेगा। फिर इंस्पिरेशन ऑल ओवर वर्ल्ड से मिलने लगा, जैसे फ्रांस ने स्लेवरी हटा दी थी 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम पे, ब्रिटेन ने भी हटा दी थी 1773 में, हर जगह से स्लेवरी हट रहा था, तो why should Americans पीछे क्यों रहे, ठीक है। अब अगला चीज, अगला मेजर मतलब ये क्या हुआ था, अगला मेजर रीजन क्या हुआ था कि क्या हुआ था, यूएस ने 1820 में यूएसए ने नेपोलियन से, नेपोलियन से क्या किया था, एक टेरिटरी है फ्रांस की, मतलब लुजियाना, लुजियाना को परचेज कर लिया था। तो इस वजह से अमेरिका, देखो लुजियाना को परचेज कर लिया था, तो इस वजह से क्या हुआ था, अमेरिका का geographical extent Appalachian to Appalachian mountain to Rocky Mountain, geography, world geography में पढ़ा है आप लोगों ने, Appalachian mountain to Rocky Mountain तक एक्सटेंड हो गया था। अब जो लुजियाना का नया स्टेट आया, न्यू स्टेट, जो ये न्यू स्टेट था लुजियाना का, it was the biggest question कि नए स्टेट्स में स्लेवरी रखना है कि नहीं। क्यों? क्योंकि साउथ स्टेट्स क्या बोल रहे थे कि भाई हमें इसको स्लेव स्टेट्स बनाना है, और आपके नॉर्थ स्टेट्स क्या बोल रहे थे कि भाई यहाँ से स्लेवरी को एबॉलिश करना है। बात समझ पा रहे हो? तो इस वजह से क्वेश्चन उठ गया था कि भाई क्या परचेज ऑफ लुजियाना वगैरह था, है ना। अब देखो क्या हुआ, इस तरीके से बहुत सारे इवेंट्स वगैरह होते रहे। तो नॉर्थ के जो कैपिटलिस्ट, एक मिनट पहले से मिटा दूं। अब देखो ऐसे करके क्या हुआ, पहले एग्रीमेंट वगैरह साइन किया गया मिसिसिपी रिवर के ऊपर कि भाई ठीक है साउथ में स्लेवरी चलने दो, नॉर्थ में स्लेवरी हटा दो। अब नॉर्थ ये पहले डिसाइड हो गया, पर नॉर्थ अमेरिकन ने जो नॉर्दर्न स्टेट्स ने डिसाइड किया, एक इनने पॉलिसी लेके आए, back door policy of capitalist, 1820 में बनाया गया। अब देखो ये ब्लैक डोर पॉलिसी वगैरह क्या बनाया लगा, कैपिटलिस्टिक लॉबी करने लगी for anti slavery movement, anti slavery movement in whole USA. Anti slavery movement behind the door, back door, मतलब साउथ स्टेट्स को पता नहीं चला और साउथ स्टेट्स के लोगों में मोटिवेट करने लगी भाई स्लेवरी हटाओ। क्या किया इन लोगों ने, एक सोसाइटी बनाई जिसका नाम था एंटी स्लेवरी सोसाइटी।
anti slavery society. इसमें ये लोग क्या करने लगे, लोगों को मोटिवेट करने लगे, भाई स्लेव्स को बार्गेनिंग पावर, स्लेव्स को जॉब ये सब देने लगे कि भाई आप आओ इस सोसाइटी को ज्वाइन करो, साथ ही साथ आपको क्या करना है इसमें कि स्लेवरी हटाने में हमारी मदद करना, वॉर वगैरह तो हमें मदद करना। तो एक, एक बैकडोर आर्मी प्रिपेयर करने लगे, ठीक है। फिर गैरिसन करके एक राइटर था, उसने एक, मतलब पब्लिश किया, एक जर्नल पब्लिश किया जिसका नाम था लिबरेटर। लिबरेटर स्लेवरी, स्लेवरी के ऊपर लिखा था कि स्लेव, स्लेव्स का क्या इनह्यूमन ट्रीटमेंट मिलता है, तो ये लोगों की सिंपैथी को ड्रॉ करने लगा। अब एक बंदा था इनमें मिसेस, मतलब एक बंदी थी मिसेस स्टॉवर्स, इनने अंकल्स टॉम कैबिन बनाया, uncle Tom, T M Tom cabin. अब इसमें ये लोग क्या करने लगे, स्ट्रीट प्लेज वगैरह करने लगे, ठीक है, लोगों में अवेयरनेस, नुक्कड़ नाटक ये सब करने लगे, जर्नल्स पब्लिश करने लगे। जैसे कि अपने यहाँ पे होम रूल लीग मूवमेंट था, वैसे यहाँ पे अंकल टॉम केबिन था जो कि स्लेव स्टेट्स में अवेयरनेस क्रिएट करने लगे कि भाई स्लेवरी हटानी है, कुछ भी हो जाए अब स्लेवरी हटानी है, ठीक है। तो ये था backdoor policy of North American states. अब आप एक बात बताओ, नॉर्थ अमेरिकन स्टेट्स ऐसी हरकतें कर रहे हैं, अब ये साउथ अमेरिकन स्टेट्स बेवकूफ तो है नहीं, ऑब्वियसली देखेगा इनको। तो south, the way south retaliated, south ने कैसे रिटेलिएट किया भाई? दो नॉर्थ इंडियन स्टेट्स थे, इनके नाम याद रखना इंपॉर्टेंट है, Kansas and Nebraska. Kansas and Nebraska को फोर्सफुली स्लेव स्टेट्स बना दिया गया। तो इसके वजह से क्या हुआ, जैसे ये वाले इवेंट हुए, north states and south states direct confrontation में आ गए। डायरेक्ट मतलब एक तरीके से भिड़ ही गए। देखो, क्योंकि इनने फोर्सफुली अपने मसल पावर के थ्रू इनने आर्मी उतार के क्या किया था, इसको मतलब एक तरीके से आपका सदर्न स्टेट को, ये नॉर्थ के जो कंसास एंड नेब्रास्का को इन लोगों ने किसमें कन्वर्ट कर दिया था, आपके स्लेव स्टेट्स में। तो इसके वजह से north and south states directly confrontation में आ गए। इसी के देखा देखी नॉर्थ अमेरिका की एक पार्टी बनी जिसका नाम था रिपब्लिकन पार्टी, जो आज भी है। दो ही party, Republican and Democratic party, Republican रिपब्लिकन पार्टी बनी है ट्वेंटी मार्च 1854। ये इलेक्शन में, अब इलेक्शंस होने वाले थे 1861 में इलेक्शंस थे, 1861 में इलेक्शंस थे। तो इनका जो रिपब्लिकन पार्टी का, रिपब्लिकन पार्टी का सोल एजेंडा क्या था? To abolish slavery in whole United States of America. Slavery हटाना है from whole United States of America. And famous president Abraham Lincoln got elected in 1861। ठीक है, 1861 में इलेक्ट हुए और जैसे ही इलेक्ट हुए इनने एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर कांग्रेस में बिल लेके आए जिसमें स्लेवरी को हटा दिया गया। और जैसे ही स्लेवरी हटा दिया गया तो नॉर्थ वर्सेस साउथ स्टेट्स में सिविल वॉर शुरू हो गया, सिविल वॉर शुरू हो गया। ठीक है, अब देखो सिविल वॉर शुरू हो गया, ऑब्वियसली रिपब्लिकन पार्टी जीते। 1865 में क्या हुआ, स्लेवरी खत्म कर दिया गया, साउथ स्टेट्स हार गए थे, वॉर हुए, साउथ स्टेट्स हार गए, स्लेवरी खत्म कर दिया गया। ठीक है, अब देखो सिविल वॉर के इवेंट्स कब क्या हुआ, किसको क्या मारे, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, पर हाँ सिलेबस में हमें क्या जानना है, role of famous president Abraham Lincoln. Abraham Lincoln के बारे में हमें थोड़ा सा डिटेल में, बहुत ज़्यादा डिटेल में भी नहीं, डिटेल थोड़ा सा मतलब अपन को केस स्टडी को डिस्कस करना है। अब्राहम लिंकन क्या था, क्यों? क्योंकि इसने एक बहुत बड़ा ह्यूमैनिज्म के लिए काम किया था, स्लेवरी हटाया था इस वजह से, और बाद में इनको हालाँकि असैसिनेट भी कर दिया गया था। Case study of Abraham, Abraham Lincoln, A B R A H M, Abraham Lincoln. देखो ये क्या हुआ, 1861 में इलेक्ट हुए रिपब्लिकन पार्टी से। ठीक है, अब इनने क्या बोला, एक नया कोटेशन दिया था, unity of federation. Unity of federation, देखो as we all know polity में आप सबने पढ़ा, America is a federal form of government. Every federal form of government का मतलब क्या हुआ कि सारे स्टेट्स को टोटल राइट्स है that they can get out of American federation at any time. Every state has dual citizenship, every state has dual constitution. तो इनने बोला कि नहीं, ऐसे मतलब ऐसे ह्यूमैनिटेरियन कॉज में थॉमस जेफरसन को कोट किया, बोला कि ह्यूमैनिटेरियन कॉज में right to equality is imbibed in constitution of USA, तो ऐसे ह्यूमैनिटेरियन कॉज में ये फेडरेशन को यूनाइटेड होना पड़ेगा। तो इसने क्या किया, this evoke the emotions of Americans. ऐसे स्टेटमेंट से अमेरिकन्स के वो एक तरीके से क्या हो गया, आपका क्या बोलते हैं, यूनाइटेड हो गए और इमोशंस को इवोक हो गए, तो सब स्ले एंटी स्लेवरी मूवमेंट को धीरे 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 ज्वाइन होने लग, ज्वाइन करने लगे। अब ये लोग क्या करने लगे, हाँ क्या हो गया, ये वाला पॉइंट देखो, इसने क्या किया, अमेरिका देखो जैसे आपने पॉलिटी पढ़ी है, अमेरिका क्या फेडरेशन है, ठीक है, फेडरल रिपब्लिक है कि अलग अलग से हर स्टेट, कोई स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट के सबॉर्डिनेट नहीं है, हर स्टेट का अलग एजेंडा है। पर इसने क्या बोला कि ऐसे स्लेवरी टाइप के कॉज में, ह्यूमैनिटेरियन कॉज में ये तेरह कॉलोनीज है, इन सबको इकट्ठा होना पड़ेगा, इसमें हमें फेडरेशन नहीं, इसमें हमें यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की तरह काम करके इनह्यूमन जो स्लेवरी की जो प्रैक्टिस है इसको हमें हटाना पड़ेगा। और लोगों को यूनाइट करने के लिए इनने सेकंड काम क्या करना शुरू किया, सेकंड काम करना क्या शुरू किया, वॉलंटियर्स गैदर करने लगे, वॉलंटियर्स गैदर करने लगे to promote the message of birth of America, promote the message of birth of America. इसमें इन लोगों ने नीग्रोस के रोल को हाईलाइट किया, ठीक है, नीग्रोस के रोल को हाईलाइट किया, ठीक है, बोला कि भाई किस तरीके से ब्लैक्स भी लड़े थे, किस तरीके से ब्लैक्स का भी खून बहा था, रेड इंडियंस जो नेटिव अमेरिकन थे उनने किस तरीके से लड़ा था। तो एक तरीके से लोगों में यूनिटी लाने लगे। इस यूनिटी से क्या हो गया, जो बिल ये लाने वाले थे, एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल लाने वाले थे, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल लाने वाले थे, तो लोगों में अगर यूनिटी आ गई तो ये बिल यूनानिमसली पास हो जाएगा। ये दो काम किए। इसी के बाद थर्ड स्टेप इनने क्या किया, थर्टींथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1865 में लेके आ गए। और ये क्या गया कि slavery was abolished and declared illegal in America, abolition of slavery. तो इसको जो अफ्रीकन अमेरिकन्स थे इसको इनमें ह्यूज सपोर्ट मिला, ठीक है, ह्यूज सपोर्ट मिला, ठीक है। अब क्या हुआ, फोर्थ, ये डिस्टिंग्विश लीडर क्यों माने जाते हैं, ये इनका पर्सनल कंट्रीब्यूशन, यहाँ पे इनने स्लेवरी हटा दी। अब कुछ स्टेट्स थे साउथ के जैसे कि गेटनबर्ग, न्यू ऑरलियंस, गेटनबर्ग, ये स्टेट्स मान ही नहीं रहे थे। यहाँ पे जो प्लांटेशन जो मतलब सेठ वगैरह थे, इनके पास स्ट्रॉन्ग आर्मी थी, so they were resisting and they wanted that slavery should not be abolished. इस वजह से क्या किया, Abraham Lincoln himself participated in the war of against Gettysburg and New Orleans. दो चार स्टेट जो थे जो स्लेवरी नहीं हटा रहे थे आखिरी में, उनके अगेंस्ट ने अब्राहम लिंकन ने खुद ही पूरे ट्रूप्स को लीड किया। इकलौते प्रेसिडेंट जॉर्ज वॉशिंगटन के बाद जिनने खुद वॉर में पार्टिसिपेट किया, नहीं तो प्रेसिडेंट राजा महाराजा कभी पार्टिसिपेट नहीं किए थे। और इनने न्यू ऑरलियंस को कैप्चर किया, अमेरिकन यूनियन में इंटीग्रेट किया, स्लेवरी हटाई वहां से। फिर इसके बाद से क्या हुआ, टोटल कैपिटलिज्म कंट्री में स्टैब्लिश होगी और इसी रीजन से world war one, world war two में अमेरिका ग्रेटेस्ट पावर इमर्ज हुआ। Be ready, American president Abraham Lincoln के ऊपर क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है, तो आपको ये सब पॉइंट्स यूज करने हैं।